नमस्कार दोस्तों धर्म रहसे चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है दीपा वली नज़्दीक आ रही है ऐसे अवसर पर माता लक्षमी को प्रसंद करने के लिए विभिन्न प्रकार की साधनाएं की जाती हैं लेकिन मा को प्रसंद करना इतना आसान नहीं होता है लेकिन अगर इसी की जगह हम उनकी कुछ सहायक सेविका शक्तियों को प्रसंद कर लें तो हम अपने भाग्य में परिवर्तन ला सकते हैं ऐसी ही एक साधना है कमला यक्षणी की साधना जिनकी साधना कभी खाली नहीं जाती है साधना भंग भी हो जाए तो भी विक्ति को धनलाब प्राप्त होता ही है तो क्या है यह साधना और कौन है यह यक्षणी इनकी सारी जानकारी आज मैं आपको दूंगा साथ ही इनकी विधिवत तरीके से कैसे साधना करनी है और दीपावली की रात को कैसे इस साधना को समाप्त करना है इसका लिंक मैंने अपने इंस्टा मूजो एकाउंट में डाल दिया है और आप यह साधना अवश्य करें क्योंकि यह साधना धन प्राप्ति के लिए बहुत अधिक उत्तम साधना मानी जाती है और अगर आपने इस देवी को संपूर्णता से सिद्ध कर लिया तो आप स्वयम कुबेर के समान धनी बन सकते हैं यह एक अनुभूत साधना है और जिन लोगों को करवाई गई है उन्हें भी बोयशेश लाभ प्राप्त हुआ है स्वयम मैं भी इससे लाभानवित हो चुका हूं तो इस साधना के लिए सबसे पहले आपको कमला यक्षणी को जानना होगा आखिर यह हैं कौन एक बार जब भगवान विश्णू माता लक्षमी के साथ में छीर सागर में आपस में बाते कर रहे थे तभी वहां परेशान यक्षों की एक पूरी जाती उपस्थित हुई उन्होंने कहा कि हे प्रभु आपके कारण सारे जगत का पालन होता है किन्तु यक्ष लोक अपनी सारी धन संपदा छिन जाने से बहुत अधिक परेशान हो चुका है और राक्षशों ने हमारा सारा धन और जितना भी संपत्ति का पूरा हिस्सा था वह सब पाताल लोक खीच ले गए हैं इस वजह से अब हम किसी लायक नहीं रहे हैं आप अपनी क्रपा हम पर बरसाईए और हमें कोई मार्ग दिखाईए तब भगवान विश्णू ने माता लक्षमी को मुस्कुराते हुए कहा यह तो आपका विशह है यक्षों को धन देना आपकी जिम्मेदारी है तब माता लक्षमी ने कहा मैं तो आपकी सेवा में रहती हूँ भला मैं आपको छोड़ कर क्यों जाऊंगी रही बात धन की तो मैं अवश्य ही इसका प्रबंध कर देती हूँ तब माता लक्षमी ने अपने अंशशे एक देवी को प्रकट किया और वह देवी सामने एक कमल के आसन पर विराजमान होकर साक्षात प्रकट हुई उसने कहा हे माता आपने मुझे क्यों उत्पन्न किया है कृप्या मुझे बताईए मेरा क्या कारे होगा तब माता लक्षमी ने उस यक्षणी को कहा कमल पर विराजमान मेरे स्वरूप को धारण करने वाली तुम कमला नाम से जानी जाओगी और तुम्हारा लोक यक्ष लोक होगा इस लोक में तुम अपने प्रभाव से धन और संपत्ति देने वाली गुप्त स्वरूप में विराजमान रहोगी यक्ष तुम्हारी गोपिनिय तरीके से पूजा करेंगे और यक्षणी स्वरूप में तुम यहां रहकर मेरी साधना करोगी ताकि तुम्हे मुझसे अतुलनी धन प्राप्त हो सके और तुम कभी भी यक्ष लोक में धन की कमी ना होने दो इस प्रकार से जब माता ने कमला यक्षणी को उसके करतब विसमझाए तो वह कमला यक्षणी कुबेर के साथ यक्ष लोक चली गई वहाँ पर राक्षणों के आक्रमन के कारण जितना भी धन समाप्त हो गया था वह सब कमला ने पूरा कर दिया इस प्रकार यह एक अत्यंत ही गुप्त यक्षणी है इसकी साधना करके आप भी यक्ष लोक के समान अपने जीवन में अतुलनी धन को प्राप्त कर सकते हो किन्तु कुछ सावधानी इसमें बरतने की बहुत अधिक आवश्यक्ता है और वह यहां है कि कमला क्यूंकि माता लक्षमी की ही पुत्री है इसी कारण से वह बहुती अधिक सौमें शांत और तेजस्वी होने के साथ साफ सफाई शुद्धता मन की पवित्रता पूर्ण ब्रह्मचर्य बहुत अधिक पसंद करती है इसलिए अगर आप इनकी साधना करने की सोच रहे हैं तो आपको मन वचन कर्म से पूर्ण तहाप पवित्र रहना होगा अगर आप इनकी साधना में इन में से किसी भी नियम को तोड़ते हैं तो फिर आपको इनकी सिध्धी प्राप्त नहीं होती है और आपका प्रयास असफल हो जाता है इसलिए मन वचन कर्म जिस इस्थान पर आप इनकी पूजा करते हैं वहाँ चारों तरफ फूल ही फूल लटका दीजिए वहां पर फूलों की सुगंध के सेंट भी छिड़क दीजिए ताकि कमला यक्षणी के आने में कोई रुकावट ना आए और जब आपके अंदर वह शुद्धता और आपके घर और आसपास पूर्ण शुद्धता सफाई इत्यादी को देखेंगी तो निश्चित रूप से वह प्रसन होती है और फिर आपको वह धन के विभिन्न स्रोत प्रदान करती हैं यह तो केवल साधरन पूजा में करने मात्र से हो जाता है लेकिन अगर व्यक्ति ने इनकी तांत्रिक पूजा संपूर्णता से कंप्लीट कर ली और सभी नियमों का अच्छी तरह पालन कर कोई गलती नहीं की तो यह देवी आपके साक्षात सामने प्रकट होकर आपसे अपना रिष्टा बना लेती हैं यह आपकी माता बहन प्रेमिका पत्नी या फिर जिस भी संबंध में आप इनको बांधेंगे वह बंध कर आपके साथ जीवन भर संगिनी बन कर रहेंगी और ऐसा व्यक्ति स्वयम कुबेर होता है यानि वह धन के मामले में संसार में उससे ज्यादा अधिक शक्तिशाली कोई हो ही नहीं सकता है क्योंकि जिन देवी ने यक्ष लोग को धन से भर दिया वह आपके जीवन को भी धन से भर देंगी आप इनकी साधना में शुद्ध घी के दीपक का ही प्रियोग करें और याद रखें इनकी साधना में मूंगे की माला का इस्तिमाल किया जाता है क्योंकि इन्हें यह सब चीजें बहुत अधिक प्रसंद होती हैं और कपड़ें आपके लाल रंग के ही इस्तिमाल होंगे क्योंकि यह माता के जैसे ही पूरी तरह दिखने में लगती हैं बस जहां माता लक्ष्मी चार भुजा धारणी हैं वहीं कमला यक्षणी दो भुजा हैं मानिवी यह सुरूप में दिखाई पड़ती हैं यह बहुती अधिक सुन्दर और धन बरसाती हुई दिखाई पड़ती हैं माता लक्ष्मी की वहां व्यक्ति स्वयम संतान हो जाता है जो कमला यक्षणी को पूर्ण सिद्ध कर लेता है तो यह सब बातें ध्यान में रखते हुए इनकी साधना अवश्य करें इस साधना का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है वहां से आप क्लिक करके इंस्टा मोजो एकाउंट पे जाएंगे और वहां पर अपना इमेल आइडी मोबाइल नंबर और अपने नाम को डाल कर फिर ऑनलाइन पेमेंट के जरिए अपने मोबाइल या कम्प्यूटर पे साधना को डाउनलोड अवश्य करेंगे फिर इस साधना को आप अपने घर में पूरी शुद्धता के साथ अवश्य करें ताकि इनकी क्रपा आपको प्राप्त हो और अगर आप करज में फसे हैं आपके धन के आने के साधन बंद हो रहे हैं आपको किसी भी प्रकार से धन की समस्या है और अगर आप जीवन में सुख चाहते हैं तो अवश्य ही इनकी साधना कीजिए कोई भी इनकी साधना को कर सकता है और सभी प्रकार से इनकी साधना सदेव शुभ रहती है यहां तक कि अगर साधक साधना में असफल भी हो जाता है तो भी अवश्य ही इनकी क्रपा प्राप्त होती हैं तो यह थी देविए कमला यक्षणी की साधना अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें आपका दिन मंगल में हो धन्यवाद